नमस्कार, मैं हूँ आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
पंचांग सोमवार 29 मई, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास ज़िलकाद आठ, अयन उत्तरायण, ऋतु ग्रीष्म मास ज्येष्ठ पक्ष शुक्ल।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि नवमी रिक्ता संज्ञक तिथि पूर्वाहन 11:50 तक, तदंतर दशमी पूर्णा संज्ञक तिथि है। नवमी तिथि में विग्रह, कलह, जुआ, मदय निर्माण, शिकार व अग्नि संबंधी कार्य सिद्ध होते हैं। पर दशमी तिथि में विवाह आदि मांगलिक कार्य, गृहारंभ, यात्रा प्रवेश, अलंकार, सवारी व राजकीय कार्य करने योग्य है।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी ध्रुव व ध्रुवमुख संज्ञक नक्षत्र अंतरा चार उनतीस तक, तदुपरांत हस्त नामक क्षिप्र व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में विवाह, यज्ञोपवीत, स्थिरता, अलंकार, गृहारंभ व प्रवेश आदि के कार्य शुभ सिद्ध होते हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएँगे आज का विशिष्ट योग।
योग व्रज नामक नैसर्गिक अशुभ योग रात्रि नौ बजे तक, तदंतर सिद्धि नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग रवि योग नामक दोष समूह नाशक शक्तिशाली शुभ योग संपूर्ण दिवारात्रि है तथा कुमार योग नामक शुभ योग अंतरात चार उनतीस तक है। करण कौलव नामकरण पूर्वाहन ग्यारह पचास तक, तदंतर तैतिल व गरादी करण क्रमशः है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज श्री महेश नवमी, श्री हरि जयंती, माहेश्वरी नवमी व चरण सिंह पुण्य दिवस है।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा प्रातः आठ पचपन तक सिंह राशि में व इसके बाद कन्या राशि में होगा। दिशाशूल सोमवार को पूर्व दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज प्रातः आठ पचपन तक पूर्व दिशा की व इसके बाद दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल प्रातः साढ़े सात बजे से प्रातः नौ बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र अनुसार आज विवाह, उपनयन, गृहारंभ, गृह प्रवेश, नामकरण, अन्नप्राशन, देव प्रतिष्ठा, सगाई रोका, कृपारारंभ, हल प्रवहन, प्रसूति स्नान व विद्यारंभ के उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में तथा विवाह का लग्ना भाव दोष युक्त मुहूर्त हस्त नक्षत्र में भी है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः सात उन्नीस तक अमृत, प्रातः नौ एक से प्रातः दस तैंतालीस तक शुभ तथा दोपहर बाद दो छह से सूर्यास्त तक क्रमशः चल लाभ व अमृत की श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह सत्तावन से दोपहर बारह इक्यावन तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम टे, टो, प, पी, पू आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। प्रातः आठ पचपन तक जन्मे जातकों की जन्म राशि सिंह व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि कन्या है। सिंह राशि के स्वामी सूर्यदेव व कन्या राशि के स्वामी बुध हैं। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक विलासप्रिय, धनवान, अच्छे काम धंधे वाले, व्यवसायी, बुद्धिमान, सत्य और मृदुभाषी होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग तीस बत्तीस वर्ष की आयु तक होता है। सिंह राशि वाले जातकों को रोजगार के क्षेत्र में अच्छी सफलता व लाभ प्राप्त होगा। मान सम्मान में भी वृद्धि होगी।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।